हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सोमनाथ और Tech Somnath में आपका स्वागत है। तो आज हम बताने वाला है स्पीकर की wiring, series wiring, parallel wiring कैसे करते हैं और वायरिंग करने के बाद उसका वाटेज कितना होता है, Impedance कितना होता है, तो सब बताने वाला है आज। ये है स्पीकर का Series Wiring. इसमें दो स्पीकर लगा हुआ है जिसका Impedance है 8 ओम करके। तो ये कैसे सीरीज़ में कनेक्ट करेंगे, तो पहला जो स्पीकर है ऊपर में जो दिख रहा है उसका जो पॉजिटिव पॉइंट है वो सीधा जाएगा आपका एम्पलीफायर का पॉजिटिव पॉइंट में, और उस स्पीकर का जो नेगेटिव पॉइंट बचा हुआ है वो नेगेटिव पॉइंट सीधा जाएगा दूसरा स्पीकर का पॉजिटिव पॉइंट में, मतलब अपोजिट पोलैरिटी में कनेक्ट होगा। और दूसरा स्पीकर का जो नेगेटिव बचा हुआ है वो सीधा जाएगा आपका एम्पलीफायर का नेगेटिव पॉइंट में। तो ये हो गया आपका सीरीज कनेक्शन। तो इसमें जो Impedance था वो हो जाएगा डबल, मतलब आपका दो स्पीकर का Impedance था 8 करके, तो सीरीज़ में कनेक्ट करने के बाद वो हो जाएगा 16। और पावर जो रहते हैं वो हमेशा डबल हो जाते हैं, मतलब आपका एक स्पीकर का 300 वाट रहेगा तो और दूसरा स्पीकर का 300 वाट रहेगा तो वो आपका पावर हो जाएगा 600 वाट। तो ऐसा कुछ होता है सीरीज कनेक्शन में। तो अब बात करते हैं Parallal connection का। ये है स्पीकर का Parallal connection जिसमें दो स्पीकर लगा हुआ है, हर स्पीकर का Impedance है 8 ओम्स करके। तो इसका वायरिंग कैसा करते हैं, तो ऊपर का जो स्पीकर दिख रहा है और नीचे का जो स्पीकर दिख रहा है, दोनों स्पीकर का जो पॉजिटिव पॉइंट है पॉजिटिव पॉइंट को कनेक्ट करने का है और नेगेटिव से नेगेटिव को कनेक्ट करने का है। और पॉजिटिव जाएगा सीधा एम्पलीफायर का पॉजिटिव पॉइंट में और नेगेटिव जाएगा सीधा एम्पलीफायर का नेगेटिव पॉइंट में। तो ये सिंपल तरीका है। तो इसमें क्या होता है, जो Impedance रहता है वो हाफ हो जाता है। हाफ मतलब आप दो स्पीकर यूज़ करते हैं तो वो हाफ होता है। अगर तीन स्पीकर यूज़ करते हैं पैरेलल में तो उसका जो Impedance है, अगर Impedance 8 ओम है तो वो 8/3 मतलब आपका स्पीकर नंबर वो हो जाते हैं। आप 4 स्पीकर पैरेलल कर रहे हैं तो उसका Impedance हो जाते हैं 8/4, ऐसा हो जाते हैं। और वाटेज जो रहता है वो ऐड होता है, मतलब दो स्पीकर यूज़ कर रहे हैं 300 वाट का तो उसका वाटेज होता है 600 वाट। तीन स्पीकर यूज़ कर रहे हैं पैरेलल में तो उसका वाटेज होता है 300 प्लस 300 प्लस 300 इक्वल टू 900 हो जाते हैं। और 4 स्पीकर यूज़ कर रहे हैं तो वो 1200 वाट का हो जाता है। तो ऐसा कुछ है। तो इसका जो Explanation है मैं आपको अभी दिखा देता हूँ, तो चलिए देखते हैं।
तो ये है सीरीज़ का कनेक्शन, जिसमें दो स्पीकर है 8 ओम्स का और जिसका वाटेज है 300 वाट करके एक एक स्पीकर का। तो आप देख सकते हैं एक स्पीकर का प्लस पॉइंट सीधा गया दूसरे स्पीकर का नेगेटिव पॉइंट में, और जो दो पॉइंट बचा हुआ है दो स्पीकर में, मतलब एक स्पीकर में नेगेटिव और दूसरा स्पीकर में पॉजिटिव बचा हुआ है, तो वो पॉइंट जाएगा आपका सीधा एम्पलीफायर में। ऐसा है कनेक्शन। तो आपको कैलकुलेशन दिखाता है। तो इसका जो नेट रिजल्ट आएगा, दो 8 ओम्स का स्पीकर था सीरीज़ में किया है, मतलब वो डबल हो जाएगा, 16 ओम्स हो जाएगा, और वाटेज जो है वो भी डबल हो जाएगा, 600 वाट हो जाएगा। तो ये है कैलकुलेशन। हम इसको पकड़ा है न्यू इम्पीडेंस, इम्पीडेंस को हम लोग Z कहते हैं और N मतलब न्यू, तो ZN equal to जो है Z1 plus Z2। तो Z1 क्या है, ये जो पहला स्पीकर है उसका इम्पीडेंस है Z1 और Z2 है दूसरा स्पीकर का इम्पीडेंस। तो अभी देख सकते हैं ZN equal to Z1 plus Z2। तो Z1 कितना है, 8 ओम्स है, 8 ओम्स का स्पीकर है, और Z2 भी 8 ओम्स का स्पीकर है। तो आपका जो न्यू इम्पीडेंस है वो 16 ओम हो जाएगा। और जो पावर का कैलकुलेशन है, PN, P equal to power होता है और N जो है वो न्यू, तो new power equal to P1 plus P2। तो आपका पहला जो स्पीकर पकड़ा था उसका 300 वाट का था और दूसरा स्पीकर भी 300 वाट का था, तो ये आपका न्यू पावर हो गया 600 वाट। तो ये है आपका कैलकुलेशन, ऐसा कुछ होता है, आप एक बार अच्छा से देख लीजिए। ये है स्पीकर का Parallel Wiring, जिसमें दो स्पीकर है 8 ओम्स का और वाटेज है 300 वाट करके एक एक स्पीकर का। तो इसका वायरिंग कैसा है, प्लस पॉइंट से सीधा प्लस पॉइंट लगता है दो स्पीकर में, और दो स्पीकर का माइनस पॉइंट एक साथ लगता है। और कोई भी एक स्पीकर से एक प्लस आउटपुट लीजिए, मतलब पॉजिटिव आउटपुट लीजिए और नेगेटिव आउटपुट एक लीजिए, तो वो सीधा जाएगा आपका एम्पलीफायर में। तो इसका जो नेट रिजल्ट होता है, ये आपका दो 8 ओम्स का था, ये हाफ हो जाएगा, हाफ मतलब दो स्पीकर है इसलिए हाफ हो जाएगा। तो इसका इम्पीडेंस अभी नेट रिजल्ट इम्पीडेंस आएगा 4 ओम और जो इसका वाटेज है ये 600 वाट हो जाएगा। तो इसका कैलकुलेशन भी अभी समझाते हैं। तो इसका जो इम्पीडेंस है, new impedance ZN, Z equal to impedance और N equal to new, तो ये पैरेलल में किया तो ओम्स लॉ के हिसाब से ऐसा कुछ होता है 1 बाई ZN, ये 1 बाई हो जाएगा। और जो पहला स्पीकर था उसका इक्वेशन ऐसा कुछ आएगा 1 by Z1 plus 1 by Z2।
तो 1 by Zn equal to 1/8 पहला स्पीकर का इम्पीडेंस प्लस 1/8 दूसरा स्पीकर का इम्पीडेंस। तो ये आपका calculation करेगा तो 4 ओम्स पे आ जाते हैं। और जो पावर का जो calculation है वो भी पहला जैसा सेम है, PN P equal to power N equal to nu। तो P1 plus P2 होता है। P1 है पहला स्पीकर का वाटेज जो 300 वाट था, और P2 है दूसरा स्पीकर का इम्पीडेंस सॉरी वाटेज जो 300 वाट था। तो आपका हो गया 600 वाट। तो इसका भी calculation आप एक बार देख लीजिए अच्छा से, ऐसा कुछ है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, comment कीजिए। और इसका जो अगला वीडियो रहेगा, आप एम्पलीफायर कैसे खरीदेंगे स्पीकर की वाटेज के हिसाब से, तो आपको बताने वाला है अगला वीडियो में। तो thank you दोस्तों, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऐसा वीडियो मैं लाता रहूँगा।